जन्दगे में बहुत सारे उतार चड़ावाते हैं जिसमें एक आर्टिस्ट को बार बार अपनी काबिले दिखाने पड़ती है लेकिन मेरा भाई राजीव खुश किसमत है कि जो हुने किया वो दर्शकों को पसंद आया जो कि यूथ आइकर ने एक्टर ने थे फुन प्रोड्यूसर ने भी तो उन्होंने जल्दी अपनी एक सीरीज भी लॉंच किती है जी हां मैं गाल कर रही है रगुरू रामदी शश्रिकाल कि में हो तुस्रिकाल कैसे हो किदा एक वर्ड आता है अरे काफी वर्ड आते हैं मगर मैं एक साथ नहीं बोल सकता है मैं पूरे पंजाबी समझता हूं और मैं बोलना भी सिख जाओं बहुत जल्दी अगर रगु और राजीव कुछ काम करते हैं तो हम चंदीगड आते ही है ऐसे आना हुआ कि हमने एक नया शो बनाया है इंडियास बेस जुड़वा जी टीवी पर आता है सारड़े और संड़े से हमको आट होजे इससे पहले आप रोडीज के ओडिशन लेने चंदीगड आते थे अभी किसी और शो के लिए हैं क्या फरक में सूस करें मुझे कोई फरक नहीं लगता चंदीगड में शायद लोगों को मुझ में एक फरक दिखे हो सकता है कि अगर मैं रोडीज में आता था तब मेरे मेरे अगर में प्रेशनेलिटी आलग हूँ थी और में अपने अंदर हीँ रहता है कि नहीं यह रोडीज है मैं कुछ मश्कुराओं का नहीं यह जो अगर मैं बुराथ चीज करot हो, अगर मैं अगर मैं अग्रेसिव अरो तो पर सामने हो बहांज तो प्यार से बात करर रहा और हमें हर कोई गूरता ही रहता है और हमेशा काफी fascination है और लोग पूछते रहते हैं कि कैसा होता जुडवा होना हम बता नहीं पाते क्योंकि आप समझोगी नहीं जुडवा होना एक बहुत सपेशल चीज होती है एक बॉन्ड होता है जो सबसे करीबी भाईयों में दोस्तो कर दों में मा बेटी में भी नहीं होता वो एक ही आधमी दो बार होता है एक व कहा हुआ होति यह एक अजूबा है और इस रिश्टे के बारे में कोई बात कुई लगी नहीं है तो तो फैसेनेशन है मंगर hairy किसी ने बनाई नहीं बनाई बाहर लोगों ने बनाई नॉर्मल लोगों ने बनाई और सारी हीट है तो आई थिंक मेरी और राजीव की एक रेस्पॉंसिबिल्टी भी बन जाती है कि हम इस अनोखे रिष्टे को इंडिया के सामने रखें जो कंटेस्टेंट आपने चूज किये हैं कितनी आपकी उमीदों पर खरे उतरे हैं अब आप हिल जाएंगे हमने अच्छी इंको काफी थोक थोक के टेस्ट किया है उनको बजा हम फिर भी सर्प्राइस्ट हैं कि यार वो एक आदमी दो जगा है क्या ये दो अलग हैं गया एक ही है ऐसा लगता है कि कई बार आपको भी कंफूजन हो जाती हमने उनको हमने उनको हमने जुदा कर दिया है हाँ सेट पे जब यह आते हैं हर हवते एक बार आके मिलते तो आपके और और जीए की बढंडिग की बात करें किस तरह की बांडिग रहती है और किस मिसकंश्पशन सपयाइब हो जाती है आप डहीं नुक्तव कि लोग mobilize ग्राह्न一定要 Allen चाहे वो काम हो या मस्ती हो, वो एक और एक ग्यारा है हम, हमारा काफी कम जवाब है क्योंकि जुड़ूआ है हम, तो वो बॉंडिंग हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है, उनके साथ काम करने भे मुझे सबसे आदा मज़ाता है, क्योंकि उनका मैं फैन हूँ, राजीव का, क अगर अरे करके एक डिजिटल प्लाटफॉर्म में उन्होंने हमें पहले बार मुझा दिया एक फिक्शन शो बनाने का, जो हमारा खुद का एडिया है फिर से, उसका नाम है आईशा, मै वर्च्वल गर्ल्फरेंड, यह एक आर्टिफिशल इंटेलिजिएंस एप के बारे म ग्लोबल वेब कॉंटेंट के लिए अवाड़ दोते हैं, वहां आमने नौ आवाड़ जीते हैं, इंडिया से ओनली जो एक भी आवाड़ जीता है वो सिर्फ इंडिया ने जीता है और अमने नौ जीते हैं, एक एपिसोड देखा था, उसमें क्वेशन पूछे जाते हैं, बिल्कुल ऐसे हैं, हम दोनों एक ही साथ एक चीज बोलते हैं, एक ही गाना एक ही साथ गाह देते हैं, वो शुरू करता है, मैं खतम करता हूँ, मैं जो सोच रहा होता हूँ, वो बोल देता है, यह बचपन से होता हुआ है, तो हमें पता है यही कनेक्शन है, ऐसा भी होते ह किस तरह से देखते हैं कितना ग्रोध कर रहा है भी टेलीज़ीन इंदस्ट्री आपन धिचिटल को जबिज़ करने से दिए अब फाइदा हुआ है मेरें यह से क्यूंकि टेलीज़ीन वालों को यह दिखा जो आपने घर पर पाला हुआ है रगु बहुत बहुत शुक्र आम से बात करने के लिए एंड विश्यू आल दे बेस्ट कि ये जो शो है काफिदार सक्सेट्फूल रहे थैंक यू सो मच तुछ कहना चाहेंगे दर्श को से इंडियास बेस्ट जुडवा जी टीवी, सैटेड़ और संडे शाम आठ होजे वाच एट और हमें बताइए सोशल मीडिया पर कि आपको कैसा लगा और हम आपकी बात सुनेंगे और अगर हो सके तो आपसे आपसे कम्यूनिकेट भी करेंगे तो ये थे रगुराम जो बात कर रहे थे अपने शो इंडियास बेस्ट जुडवा की जिसमें देश भर से जुडवा चुने गए हैं और उनके लिए काफी सारी चुनोतियां शो में रखे गई हैं चल्दी कर थे कामरामन विनोत पुरकाश के साथ पूजा वर्मान नश्री बस